अगर आप भी ये फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में देते हैं तो आपको जो है फरवरी में भर भर के फ्लावरिंग मिलने वाली है फ्रेंड्स। तो चलिए जान लेते हैं अपने मोगरा प्लांट्स की केयर और टिप्स के बारे में, जो कि हमें जो है जनवरी में करनी होती है। तो चलिए, ये देखिए मेरा ये मोगरा का प्लांट्स है और ये जो है काफ़ी अच्छा प्लांट है मेरा, लगभग इसको तीन चार साल मेरे पास हो गए हैं और मैं जो है इसकी जनवरी में ऐसे ही केयर करती हूँ। तो मुझे जो है फरवरी में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलती है। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हैं ये डोरमेंसी में गए हुए तो लगभग दो महीने के करीब ये डोरमेंसी में रहता है। तो इसमें ना ही तो न्यू ब्रांच निकलती है और ना ही इसमें जो है फ्लावरिंग करता है। तो अभी जो भी इसकी येलो लीव्स है कुछ और मतलब ऐसी जो बेकार है तो इसकी मैं जो है थोड़ी सॉफ्ट प्रूनिंग करने वाली हूँ। आप चाहे तो हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं, पर मैं जो है इसकी थोड़ी सॉफ्ट प्रूनिंग कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने कर ली है जितनी मुझको करनी थी और अभी जो है मैं इसमें जो है सारे जो भी मतलब कि बेकार लीव्स थे सारे मैंने जो है निकाल दिए। ये देखिए सारा वेस्ट जो है ये निकल गया है। तो मैं इसको फेंकूँगी नहीं फ्रेंड्स, इसको मैं जो है दूसरा प्लांट जब मैं लगाऊँगी तो उसमें मैं इसको यूज कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने देखिए कुछ पालक भी लगाए हुए थे, क्योंकि हमारे जो प्लांट जो काफ़ी जगह बची रहती है तो उसमें क्या करती हूँ मैं उसमें कुछ धनिया वगैरह या पालक वगैरह ऐसी चीज़ें लगा देती हूँ, तो हमारी जो है किचन गार्डनिंग भी काफ़ी अच्छे से होती रहती है। तो बस देखिए यहाँ पे जो है इसको सारे को मैं हटा दूँगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है हो रखा है। और अगर मैं इसको जो है ऐसे ही छोड़ देती हूँ तो जो भी इसकी एनर्जी होगी सारे जो है ये प्लांट ले लेंगे। तो मैं इसको जो है रिमूव कर देती हूँ सारे को। और लगभग मैंने इसकी दो बार जो है हार्वेस्टिंग ली थी। काफ़ी अच्छा लगता है जब हम कुछ चीज़ें लगाते हैं और उसकी जो हम यूज करते हैं। तो मैं तो फ्रेंड्स ऐसे ही करती हूँ, जो भी मेरे गमले में काफ़ी ज़्यादा जगह बची रहती है ना तो उसमें मैं ऐसी चीज़ें जो है उगाती रहती हूँ, तो काफ़ी मुझे अच्छा भी लगता है। घर की ही जो है धनिया वगैरह मिल जाती है मुझे। तो जी देखिए बस मैंने इसको जो है सारे को हटा दिया है और थोड़ा बहुत जो है मैं इसी में छोड़ दूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स जो ये भी ये ग्रीन लीव्स है ये जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में इनमें नाइट्रोजन होता है, तो ये भी हमारे प्लांट्स के लिए जो है काफ़ी अच्छी होती है। तो बस थोड़ा थोड़ा मैं छोड़ दूँगी और बाकी जो है इसकी अच्छे से मैं जो है गुड़ाई कर दूँगी। और ये देखिए मेरी मिट्टी जो है अभी थोड़ी गीली है, क्योंकि अभी मैंने जो तीन चार दिन हो गए हैं मैंने इसमें थोड़ा सा पानी दिया था, तो वो ऐसे कैसे ही पड़ा हुआ है। और सर्दियों में तो आपको पता ही है धूप निकलती नहीं है, तो मिट्टी जो है गीली ही रहती है अधिकतर।
तो बस थोड़ा सा मैं इसको गुड़ाई करके जो है अच्छे से और इसमें जो है ये सब चीज़ें मैं डाल दूँगी। तो देखिए हो गया है मेरा प्लांट एकदम बिल्कुल अच्छे से रेडी। तो चलिए आपको दिखा देती हूँ कि क्या क्या हमको जो है इसमें करना है। तो ये है फ्रेंड सरसों खली, जो कि मैंने इसका पाउडर बना लिया है मिक्सी ग्राइंडर में। ये देखिए काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है इसमें भरपूर मतलब पौधों के लिए जो है नाइट्रोजन और कैल्शियम मतलब हर तरह की जो है इसमें खाद की कमी जो है ये पूरी करता है। तो यहाँ पे एक या डेढ़ चम्मच के करीब मैं जो है अपने प्लांट में डाल दूँगी। आप चाहे तो इसको पानी में भिगोकर पूरी रात रखकर उसके बाद भी इसको यूज कर सकते हैं, पर मैं जो है पाउडर फॉर्म में मैंने बनाया है तो मैं इसको ऐसे ही डाल दूँगी। और फिर साथ ही में है मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पे ये है राख, यानी कि जो लकड़ी हम लोगों ने सर्दियों में जलाई थी तो उसकी जो है राख बनी थी, तो उसको जो है मैंने ऐसे ही इकट्ठा करके रख लिया है, क्योंकि फ्रेंड्स ये भी जो है पौधों में काफ़ी अच्छा काम करती है। इसमें काफ़ी मात्रा में जो है कैल्शियम होता है, एंटीफंगस का काम करता है, काफ़ी अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन, मतलब बहुत ही भरपूर जो है इसमें पौधों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा जो है ये होता है। तो यहाँ पे एक डेढ़ चम्मच के करीब मैं इसको भी डाल दूँगी यहाँ पे, और फंगस का भी जो है काफ़ी अच्छा काम कर लेता है ये। तो यहाँ पे दूसरा जो मैं यूज कर रही हूँ, ओ सॉरी दूसरा नहीं तीसरा जो फर्टिलाइज़र मैं अब बनाऊँगी, यहाँ पे मैंने लिए है एक डेढ़ चम्मच के करीब चाय पत्ती। ये देखिए एक चम्मच के करीब चाय पत्ती है ये। आप चाहे तो जो हम चाय सुबह को यूज़ करते हैं उसकी जो चाय पत्ती बची हुई होती है तो उसको अच्छे से साफ पानी में धोकर और सुखाकर जो है आप उसको भी यूज कर सकते हैं। पर यहाँ पे मैंने एकदम फ्रेश चाय पत्ती ली है और इसको जो है मैं दो चार मिनट के लिए पानी में ऐसे घोल के जो है छोड़ दूँगी। तब तक जो है हम अपने प्लांट की जो है थोड़ी सी मिट्टी में मिक्स कर लेंगे। तो चलिए कर लेते हैं और इसको जो है अच्छे से हिलाकर मैं जो है इसे छोड़ दूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है खाद की कमी पूरी करता है ये भी चाय पत्ती का काम। तो काफ़ी अच्छी जो है फ्लावरिंग में जो है काफ़ी यूजफुल होता है। तो यहाँ पे देखिए जो भी मैंने इसमें चीज़ें डाली है, सरसों खली और राख वगैरह का जो मैंने इस्तेमाल किया है, तो इसको जो है मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में। और उसके बाद जो है मैं इसको जो भी मैंने फर्टिलाइज़र बनाया है तो इसको मैं ये डाल दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बन के रेडी है एकदम। काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है इसमें देखिए कलर आया है और ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो आप इसको जो है पंद्रह दिन में एक बार तो दे सकते हैं। काफ़ी अच्छा जो है आपका प्लांट फ्लावरिंग करेगा, बहुत ही अच्छी मात्रा में जो है भर भर के फ्लावरिंग करने वाला है आपका प्लांट। तो मैंने जो है इसमें डाल दिया है सारा और पानी जो है इसमें मैं थोड़ा कम ही यूज कर रही हूँ क्योंकि फ्रेंड्स मेरी मिट्टी जो है पहले से ही गीली है तो मैं इसमें जो है और पानी नहीं डालूँगी। तो इसको जो है मैं पूरे दिन की धूप के लिए छोड़ दूँगी ऐसे ही डालकर। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी वीडियो आज की। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।